चीनी वाली दे दिया है। बिना चीनी के मंगाना।
नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ आलोक और आप देख रहे हैं बड़ी बहस। गुजरात के बाद अब यूपी में सियासी दलों की परीक्षा की बारी आ गई है। वैसे तो लोकसभा की सिर्फ दो सीटों के लिए उपचुनाव हो रहे हैं, लेकिन इसे 2019 का ट्रेलर कहा जा रहा है और कहा भी क्यों ना जाए। गोरखपुर में जहाँ सीएम योगी का दबदबा रहा है, वहीं फूलपुर की seat deputy CM Keshav Prasad Maurya के इस्तीफे के बाद खाली हुई है। जाहिर है उपचुनाव के नतीजों के खास मायने हैं। प्रत्याशियों की जीत हार से ज्यादा ये नतीजे दोनों कद्दावर नेताओं का लिटमस टेस्ट साबित होंगे। तो पक्ष विपक्ष सभी के लिए आगे के कुछ दिन संदेश देने वाले भी होंगे। प्रदेश की राजनीतिक हवा का रुख किधर है, इसका अनुमान उपचुनाव के नतीजों से लगाया जा सकेगा। दोनों लोकसभा सीट के उपचुनाव के लिए 11 मार्च को मतदान होगा, जबकि 14 मार्च को मतगणना होगी। समाजवादी पार्टी और कांग्रेस के बीच गठबंधन न होने की वजह से मुकाबला त्रिकोणीय होगा। वहीं कांग्रेस, बीजेपी और समाजवादी पार्टी चुनावी मैदान में है। बीएसपी चुनाव नहीं लड़ रही है। उम्मीदवारों की बात करें तो बीजेपी ने गोरखपुर से उपेंद्र शुक्ला और फूलपुर से कौशलेंद्र सिंह पटेल को उम्मीदवार बनाया है, जबकि कांग्रेस ने गोरखपुर से सुरीता करीम और फूलपुर से मनीष मिश्रा को टिकट दिया है। समाजवादी पार्टी ने दोनों ही सीट पर पिछड़ों पर दांव लगाया है। गोरखपुर से प्रवीण निषाद और फूलपुर से नागेंद्र पटेल को चुनावी मैदान में उतारा है। हालाँकि आखिरी वक्त में बागी बाहुबली नेता अतीक अहमद ने फूलपुर से पर्चा दाखिल कर दिया, जिससे समाजवादी पार्टी की दिक्कतें बढ़ गई। दूसरी तरफ अतीक अहमद का मैदान में उतरना बीजेपी के लिए फायदेमंद साबित हो सकता है, क्योंकि एसपी के सजातीय उम्मीदवार खड़ा करने से बीजेपी की मुश्किलें बढ़ रही थी। रही बात गोरखपुर की, तो कांग्रेस के उम्मीदवार से समाजवादी पार्टी को नुकसान हो सकता है। कांग्रेस के उम्मीदवार सुरेता करीम जानी मानी डॉक्टर हैं। 2012 में बीजेपी के मेयर उम्मीदवार को जबरदस्त टक्कर भी दे चुकी हैं और माना यह जा रहा है कि सुरीता करीम समाजवादी पार्टी के वोट में सेंध लगा सकती हैं।
तो फिलहाल किस तरीके के उपचुनाव को लेकर के समीकरण बनते नजर आ रहे हैं और सियासी दलों की जो है वो कहीं ना कहीं परीक्षा की बारी है, इस पर बात करेंगे। गोरखपुर में दरअसल 11 मार्च को होने वाले लोकसभा उपचुनाव में कांग्रेस पार्टी के उम्मीदवार सुनीता करीम को जिताने के लिए कांग्रेस कार्यकर्ताओं की एक अहम बैठक हुई और इस बैठक का आयोजन किया गया। कार्यक्रम में बतौर मुख्य अतिथि कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष राज बब्बर भी मौजूद रहे। उनसे बात की हमारे संवाददाता पंकज श्रीवास्तव ने।
प्रदेश अध्यक्ष राज बब्बर जी, हम उनसे बात करने का प्रयास करेंगे कि राज बब्बर जी किन मुद्दों को लेकर इस बार चुनाव लड़ रहे हैं। कई लोग उनके साथ ज्वाइन किए हुए हैं पार्टी में, देख सकता हूं।
ये सत्य क्रांति पार्टी के हैं हमारे हमारे प्रदेश अध्यक्ष है सईद उर्फ शाहिद साहब, मोहम्मद सईद साहब, इन्होंने ज्वाइन किया अपने तमाम साथियों के साथ में। मैं सबका आभार प्रकट करता हूं और इनको धन्यवाद देता हूं और पार्टी में इनको मजबूती के साथ में इनको आगे बढ़ाया जाएगा। धन्यवाद। देखिए, जमीन के लिए मुद्दों की जरूरत नहीं होती, लोगों के दिलों को झांक कर देखना पड़ता है और हमारे सारे साथी उस बात को कर रहे हैं। मैं ये सांसद का वो आज की तारीख में मुख्यमंत्री हैं, उनके खिलाफ चुनाव नहीं हो रहा है। लोग कांग्रेस के साथ में जोड़ेंगे, हमें पूरा भरोसा। वो बात जो है मेरी, मेरा फैसला नहीं है, वो केंद्रीय नेतृत्व का फैसला होता है।
तो ये थे राज बब्बर जी, जिनका साफ कहना है कि इस बार कांग्रेस जो है वो पूरे दमदारी के साथ चुनाव लड़ रही है और सपा से जो उनका फैसला है वो उनका फैसला नहीं, केंद्रीय नेतृत्व का फैसला है। कैमरा सहयोगी और उनके साथ पंकज श्रीवास्तव, LIVETODAY, गोरखपुर।
तो वैसे तो लोकसभा की सिर्फ दो सीटों के लिए उपचुनाव हो रहे हैं, लेकिन इसे 2019 का ट्रेलर कहा जा रहा है। और आज हमारे साथ जो बड़ी बहस में मेहमान हैं उनसे तमाम सारे सवाल हैं। सबसे पहले आए हुए मेहमानों से अपने दर्शकों का परिचय करा दें। बीजेपी की तरफ से हमारे साथ राजीव मिश्रा जी हैं, नमस्कार सर, बहुत बहुत स्वागत है। कांग्रेस से ओमकार नाथ सिंह जी हैं, ओमकार जी नमस्कार, स्वागत है आपका। समाजवादी पार्टी की तरफ से मनोज यादव जी हैं, मनोज जी नमस्कार, स्वागत है आपका। और वरिष्ठ पत्रकार रामेश्वर पांडे जी हमारे साथ हैं, रामेश्वर जी नमस्कार, स्वागत है आपका। मैं सवालों और जवाबों के सिलसिले को आगे बढ़ाऊं, सबसे पहला सवाल मैं बीजेपी से ही करना चाहूंगा। राजीव जी हमारे साथ हैं। राजीव जी, आपकी सरकार का कार्यकाल एक साल का जो है वो अब पूरा होने जा रहा है 19 मार्च को, लेकिन 14 मार्च को उपचुनाव के नतीजे आ जाएंगे, यानी कि कहीं ना कहीं जो एक साल का जो लेखा जोखा है वो पहले ही मिल जाएगा।
आलोक जी, जिस तरह से योगी सरकार ने काम किया और सच में जो अभी आपने इन्वेस्टर मीट देखी, जिस तरह से लखनऊ में आए और निश्चित बहुत अच्छी सफलता हुई, उद्योगपति भी आए और जिस तरह से इंडस्ट्री आके एमओ पे दस्तखत किया, एक ऐतिहासिक काम किया है।
हम्म। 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 हम्म।
और एक चीज़ आपको ज़रूर बताना चाहता हूँ, देखिए हमने ज़मीन में काम किया है, हमें पता था हमको गोरखपुर लड़ना, हमको फूलपुर लड़ना है, तो हमने उसकी तैयारी कर रखी है।
हम्म। जी।
हमारे कार्यकर्ता ज़मीन पे उस पर उतर गए हैं, हमारे बूथ लेवल सारे मजमेंट है, हम बूथों पे चुनाव लड़ते हैं, हम हवा में चुनाव नहीं लड़ते हैं।
हम्म।
और हमने बूथों को मजबूत करके चुनाव लड़ने की तैयारी की है और हमें मालूम था कि हमको जाना है उपचुनाव में, इसलिए हमने पूरी तैयारी कर रखी है।
हम्म। हम्म।
और दोनों सीटों पर मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ लोग जी, हमारे कार्यकर्ता के भरोसे, हम जनता के भरोसे निश्चित ये दोनों सीटें बहुत भारी मतों से विजय करने जा रहे हैं। अंतराल हम बढ़ाने जा रहे हैं पिछली बार से।
जी चलिए मनोज जी, अगर गोरखपुर सीट को बात करें तो समाजवादी पार्टी ने प्रवीण निषाद पर दांव खेला है, कितनी प्रबल दावेदारी नजर आ रही है?
देखिए आलोक जी, चूंकि वो उनकी खुद की पार्टी है निषाद राज पार्टी, उसके बावजूद चूंकि एक अच्छा समीकरण है और वो समीकरण जिस समीकरण के बूते पे वहाँ के मठ पे बैठे लोग कई सालों से, कई बार से सांसद होते जा रहे हैं, लेकिन उनकी जो भी दशा है वो एज it is है, उसमें कोई बदलाव नहीं हुआ।
हम्म। जी। हम्म। हम्म। हम्म।
रिप्रेजेंटेशन आज 30-40 साल से उन्हीं के पास है। तो बात सवाल इस बात का है कि निषाद राज पार्टी एक अपना उसका वोट बैंक है, उस वोट बैंक को और समाजवादी पार्टी के वोट बैंक को उसको डिनाई नहीं किया जा सकता है, वो इधर उधर जाने वाला भी नहीं है।
हम्म।
उस वोट बैंक के दम पे हम चुनाव में निषाद राज पार्टी के प्रत्याशी को सपा का प्रत्याशी बना के उतारे हैं।
नहीं, क्या लगता है वो आपके पास जो वोट बैंक है निषाद पार्टी का, वो पर्याप्त वोट बैंक है जीत के लिए?
बिल्कुल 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 आलोक जी, यही मैं कहना चाहूं कि वहां पे सबसे ज्यादा जो वोट बैंक है वो निषाद का है, उसकी संख्या लगभग साढ़े तीन लाख के अबव है।
हाँ, हाँ। हम्म। हम्म।
वो साढ़े तीन लाख लोग अगर उनके साथ इस योगी सरकार ने जरूर कुछ किया होगा तो तो इनको मिलने वाला, क्योंकि अभी तक आप सांसद की हैसियत से थे, अब एक साल में मुख्यमंत्री हैं, वही के मुख्यमंत्री हैं, किस तरह आपने किया। एक बात याद दिला देना चाहता हूं, अगर गोरखपुर के लोग सुन रहे होंगे तो आप याद करिए कि कितने बच्चे मर गए थे और इन्होंने एक रुपए किसी बच्चे के माँ बाप को मदद नहीं की थी आर्थिक, और समाजवादी पार्टी ने हर परिवार को दो दो लाख रुपए मदद दी थी, जो कि हमारी सरकार नहीं थी।
हम्म। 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 चलिए, ये ऐसे मुद्दे हैं जिनके जिनको लेकर के आप जनता के बीच जाएंगे। सुरीता करीम की बात करें तो ओमकार नाथ जी से सवाल है, 2012 में भी अपना अच्छा प्रदर्शन कर चुके हैं, कितनी प्रबल दावेदारी नजर आ रही है आपको?
देखिए, हमारा कैंडिडेट बहुत मजबूत है और गोरखपुर की एक विशेषता रही है, आप शायद भूल गए हों, आपको याद दिला दूं।
हम्म।
महंत दिग्विजयनाथ जी जब एमएलए हुआ करते थे तो मनीराम से होते थे और मनीराम की सीट बिना उनके कोई जीत नहीं पाता था।
हम्म हम्म।
उत्तर प्रदेश में मुख्यमंत्री हुए टी एन सिंह और उनको वहाँ से बाई इलेक्शन लड़वाया गया। उन्होंने अपनी सीट से इस्तीफा दिया और उनको वहाँ से लड़वाया कि परमानेंट मतलब वो हमेशा जीत जाएंगे, इस कॉन्फिडेंस के साथ में लगाया। सारा विपक्ष उनके साथ में था उस समय, जो उनके साथ में कन्वेंसिंग कर रहा था, लेकिन चुनाव वो हार गए और हमारे कांग्रेस के पंडित रामकृष्ण द्विवेदी एक साधारण प्रत्याशी थे, वो जीत गए चुनाव। तो और उनको सरकार से इस्तीफा देना पड़ा। तो गोरखपुर में महंत जी का अपना स्थान है, उनके लिए जनता दूसरा सोचती है, लेकिन ये चाह ले कि वो किसी को भी लड़ा के जितवा लेंगे तो उसके लिए मुझे मैं समझता हूँ कि जनता जवाब देगी।
हम्म। जी। चलिए फिलहाल सब पार्टी ने अपनी अपनी बात कह दी, बीजेपी, समाजवादी पार्टी और कांग्रेस, बीएसपी हालांकि अभी थोड़ा सा दूर नजर आ रही।
तो ये समझने वाली बात।
अब मैं रामेश्वर पांडे जी के पास आ रहा हूं। रामेश्वर जी, सब पार्टियों ने अपनी अपनी जीत पक्की कर दी कि हां मेरी जीत होगी, लेकिन बयार किस ओर बह रही है जरा मैं आपसे समझने की कोशिश करूंगा सर।
देखिए, बयार बहुत जल्दी आकलन करना होगा, अभी कोई बयार जैसे नहीं है, एक सामान्य आकलन है कि सबके अपने अपने दावे हैं।
जी जी। हम्म।
माना जाता है कि सत्तारूढ़ दल है तो स्वाभाविक तौर पर मजबूत होता है और गोरखपुर परंपरागत तौर पर आ, लंबे अरसे से योगी, हाँ लंबे अरसे से मैं कह रहा हूँ कि योगी आदित्यनाथ और जो गोरखनाथ मंदिर है उसके प्रभाव में, और निश्चित तौर पर वहाँ मंदिर अपने आप में, गोरखनाथ मंदिर अपने आप बैकवर्ड, पिछड़ों, वो वो एक ऐसा मंदिर है जहाँ एक भी पुजारी ब्राह्मण नहीं है।
हम्म। पांच बार से सांसद बिल्कुल है योगी जी जी। हम्म। हम्म।
वो एक परंपरागत एक व्यापक जो पिछड़ा वर्ग है उसकी आस्था का केंद्र रहा है। यह चुनाव योगी सरकार के एक साल के कार्यकाल का आकलन नहीं है, ये उपचुनाव हो रहा है लोकसभा के।
हम्म।
तो योगी सरकार के एक साल के कार्यकाल पर अगर ये चुनाव होना हो तो किसी सरकार के एक साल के कार्यकाल पर जनमत बहुत ज़्यादा नहीं बदलता, लेकिन मोदी सरकार के चार साल के कार्यकाल पर भी ये फैसला होना है।
जी।
और आप देखिए कि सारी कोशिश करने के बाद भी बीजेडी वहाँ जीतती है, राजस्थान में उनकी सरकार है लेकिन कांग्रेस सीट जीत कर लाती है।
जी।
अभी मध्य प्रदेश, इनकी बड़ी पॉपुलर सरकार है और बड़े दावे हैं, लेकिन रिजल्ट शायद नहीं आया है, लेकिन कांग, कांग्रेस जीत कांग्रेस जीत रही है।
जी। जी, मतलब लेकिन बढ़त थी शाम तक ये, हाँ कांग्रेस बढ़त आगे आगे चल रही थी। जी जी
तो अगर केंद्र सरकार के पाँच साल के कार्यकाल का आकलन किया जाएगा तो अब ये सवाल उठ रहे हैं कि चार साल पहले आपने कहा था कि सारे लूट कांग्रेस के समय में होती रही, हम रोकेंगे, वही बयान अब आप नीरव मोदी के समय में दे रहे हैं और तमाम घोटाले, तो बहुत सारे जो केंद्र सरकार के अपने आकलन हैं।
जी। हम्म हम्म।
अभी जेटली जी ने कह दिया, किसानों की जाकर देखिए तो जेटली साहब ने कह दिया कि हम एमएसपी, जिन जिनसों का एमएसपी तय करेंगे, सरकार कोशिश करेगी कि कम से कम एमएसपी तक सरकार मदद करे अगर उससे नीचे मूल्य है।
हम्म हम्म। जी जी। तय करें। जी जी।
और मार्केट का आप हाल देखिए, अखबार बतलाएंगे, सारे लोग बतलाएंगे कि आप वो भी नहीं दे पा रहे हैं, तो उन दावों की भी परीक्षा होगी।
हम्म। हकीकत। जी जी।
तो योगी सरकार के एक महीने के कार्य, नौ महीने कार्यकाल, ग्यारह महीने कार्यकाल के बजाय मोदी सरकार के कार्यकाल का भी आकलन है।
जी। बिल्कुल।
दुर्भाग्यपूर्ण स्थिति यह है कि यह विपक्ष, इनकी सारी ताकत विपक्ष के बिखराव में है।
जी। जी। विपक्ष का बिखराव भी एक कहीं ना कहीं बड़ा फैक्टर है।
हाँ, मैं, मैं एक मिनट अपनी बात ये कर लूँ वरना कंफ्यूजन।
ओम का जी कर लीजिए।
विपक्ष के बिखराव में है। इस देश में लोकतंत्र के लिए, जमहूरियत के लिए सबसे ज़रूरी है कि धर्मनिरपेक्ष ताकतें एकजुट हों। ये बार बार कहते रहे हैं, लेकिन दो उपचुनावों में भी जब बसपा जैसी ताकत अलग है और जो आपके जिसका वोट आपके साथ हो सकता है, ये संयुक्त रूप से, जबकि दोनों लोगों के साथ पसंद है अखिलेश का और राहुल का, कोई अलग-अलग फैसले कर रहे हैं, ये इन्होंने परिणाम देख लिए, तो, तो ये एक एकजुट विपक्ष नहीं, एक कैंडिडेट नहीं दे सका, तो जाहिर सी बात है कि इनकी, इनका बिखराव सत्तारूढ़ दल का ताकत है।
हम्म। जी। जी। ये सिर्फ आप कहीं ना कहीं जुमला बन के रह गया, ये साथ पसंद है, लेकिन चाहे वो नगर निगम के चुनाव में भी नजर नहीं आया ये साथ और उपचुनाव में भी नजर नहीं आ रहा है। जी।
वरना मैं कहता हूँ फूलपुर पहली बार भाजपा चुनाव जीती थी, ये परंपरागत विपक्ष की सीट है और वहाँ भी आप संयुक्त विपक्ष नहीं दे सके, तो सारी ताकत भाजपा की इसमें है, बिखरे हुए विपक्ष।
जी। बीएसपी का कहीं ना कहीं वहां पर जो दबदबा रहा है। जी। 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 चलिए ओमकार जी के पास आएंगे। अब ओमकार जी, अगर उपचुनाव की बात करें तो कांग्रेस के लिए कहीं ना कहीं एक बूस्टअप जैसी चीज है, चाहे वो राजस्थान के लिए नतीजों की बात करें और चाहे मध्य प्रदेश में जिस तरीके से, लेकिन जो अभी जो इधर रिसेंटली जो भी कुछ आपकी पार्टी में हुआ है, चाहे वो नसीमुद्दीन का मामला हो, खबरें अंदर खाने से आ रही कि राहुल गांधी को पता तक नहीं था, इस बात की जानकारी नहीं थी कि बहुत सारी चीजों को लेकर के डार्क में रखा गया, ये सब चीजें कितना प्रभावित कर सकती हैं दूसरी ओर?
नहीं, गलत खबर है, ये गलत खबर है कि राहुल जी को नहीं मालूम था।
हाँ जी, तो सही जो हो वो हमारे दर्शकों को जरा बताइए।
राहुल जी उनकी मीटिंग के बाद बाकायदा राहुल जी से जब ज्वाइन कर लिए हैं तो राहुल जी से उनकी मीटिंग हुई है, उसकी फ़ोटो बाकायदा प्रकाशित की गई थी और सोशल मीडिया में भी आई थी।
हाँ। हम्म। हम्म।
वो सबसे वो मिले थे और पहले से ये तय ही केंद्रीय नेतृत्व का फैसला था कि उनको लिए जाना है।
हम्म। हम्म।
अब जो लीडरशिप जो तय करती है उसको हम लोग ये नहीं देखते कि क्यों किया है, कैसे किया है, लेकिन ये है कि जो उन्होंने तय किया उसका स्वागत है और उसको हम लोग फॉलो करेंगे, उसमें कोई गलत बात है।
क्यों किया? जी जी
वो जो कहते हैं कि उनको अंधेरे में रखा गया था, ऐसा कुछ नहीं था।
जी। जी।
दूसरी बात देखिए, चुनाव की जहाँ तक बात है, चुनाव कोई राज्य सरकार के आकलन पर नहीं हो रहा है।
हम्म हम्म
राज्य सरकार को तो आए हुए भी एक साल हुआ है। ये चुनाव केंद्र सरकार के आकलन का है और केंद्र सरकार के ही प्रतिनिधि के रूप में एमपी जाते हैं, वहाँ पर जाते हैं जो, तो वो वहाँ पे जा रहे हैं। तो हम बताएंगे कि केंद्र ने क्या-क्या गड़बड़ियाँ की हैं और जनता के सामने उन चीज़ों को सामने रखेंगे। उन्होंने क्या अभी किया है, जो जो उन्होंने फैसले लिए हैं उससे देश को कितना नुकसान हुआ है, कितना आर्थिक नुकसान हुआ है, कितनी बेरोजगारी बढ़ी है, कितनी महंगाई बढ़ी है, तो ये सारी चीज़ें हम जनता को बताएंगे और जनता समझदार है, वो इस पर फैसला लेगी।
जी। जी। जी, लेकिन आप इन सब चीजों को लेकर के जा रहे हैं, लेकिन दूसरी तरफ अगर बात करें राजीव जी, आप विकास की बात कर रहे हैं, आप यूपी इन्वेस्टर मीट की बात कर रहे हैं, आप तमाम सारी कल्याणकारी योजनाओं की बात कर रहे हैं, तो ऐसे में पलड़ा किसका भारी लग रहा है राजीव जी?
हेलो जी,
हाँ।
देखिए सच में अगर किसी ने कार्य किया तो चार साल के कार्यकाल का आकलन भी कर लीजिए मोदी सरकार के, और आज पूरे वर्ल्ड में जिस तरह से मोदी जी ने काम किया और जिस तरह से काम हुआ, पूरे देश में उन्होंने काम करके दिखाया, तो अब भारतवर्ष का आज नाम उन्होंने पैदा किया।
हम्म। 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 जी।
और सच में कोई जानता नहीं था, उन्होंने आज दौरा करके उन्होंने दिखाया भारत क्या शक्तिशाली देश है।
हाँ।
और एक चीज मैं चीज एक चीज और बताना चाहता हूँ, पहले मेरे मेरे मित्र पहले मेरी बात हो जाने दिए फिर आप बोलिएगा।
जी। जी। हाँ। जी।
और जिस तरह से उन्होंने काम किया और जिस तरह से आप काम कर रहे हैं, निश्चित कह रहा हूँ कि हमारे मित्र कह रहे हैं, इन्होंने कहा था सबका साथ, और मैं कह रहा हूँ विकास का काम, जो विकास योगी सरकार और मोदी सरकार करने जा रही है उत्तर प्रदेश में, ये देखते रहेंगे, ऐतिहासिक देखेगा।
हम्म। जी।
और सच में जिस तरह से हमने रूट प्लान बनाया है, जिस तरह से हमने
जी राजीव जी, मुझे तो कभी लगता है ये सब चीजें सबका साथ सबका विकास, विकास की बात आप लोग करते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं जनता को आप लोग गुमराह करते हैं। देखिए जो आरएसएस के संघ है वो वो अपना क्या बयान देते हैं, किस तरीके से कट्टरता को लेकर के बयान देते हैं।
देखिए आलोक जी, उनका व्यक्तित्व भी बयान हो सकता है, लेकिन एक चीज़ मैं ज़रूर कहना चाहता हूँ, जिस तरह से आज जनता का विश्वास है, 22 करोड़ की जनता का विश्वास है योगी सरकार पे, और जो योगी सरकार ने पहले भी मुख्यमंत्री बहुत होंगे, लेकिन जिन्होंने योगी सरकार ने काम किया है, हमने कहा था किसानों का कर्जा माफ करें तो हमने किसानों का कर्जा माफ किया, हमने गन्ना में भुगतान दिया, निश्चित हमने भी किया, और ऐसा नहीं कि मैंने काम नहीं किया।
हाँ। हम्म। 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 जी। मनोज जी, काम तो आपकी सरकार ने भी बहुत किया था मनोज जी। जी।
और निश्चित मैं बता
जी जी जी।
हाँ।
रहा हूं, आज मुझे लगता है कि मैंने नकल नकल को रोका, उसमें मेरा नुकसान, मैं बिल्कुल नहीं करता हूं।
हाँ। जी।
हम उत्तर प्रदेश को भारत बदल लेंगे, उत्तर प्रदेश बदलेंगे, ये तस्वीर लेके हम लोग आए हैं।
जी चलिए, वो तो खैर अभी देख लिया था कि सीएम साहब ने कहा था कि यूपी छोड़ दीजिए, अब न्यू यूपी की बात कीजिए। चलिए मनोज जी, ये अब यूपी तो सुधर नहीं पाया, अब नया यूपी का एक राग अलाप दिया और हाँ।
देखिए, वो मैं हमेशा कहता हूं ना, ना न्यू इंडिया देखने को किसी को मिला और ना नया यूपी ये दिखा पाएंगे।
हाँ। जी।
हमारे बीजेपी के साथी ने वो बात कह दी जो मैं कहना चाह रहा था, और वो कह रहे हैं कि चार साल मोदी जी के और एक साल योगी जी का, और हम काम कर करेंगे आने वाले समय में।
हम्म।
एक साल उनका बचा है और चार साल इनके बचे हैं। आपके पास अगर कुछ होता तो बिना सांस लिए अब तक मोदी जी के कामों को गिना देते।
हम्म। हम्म। हम्म।
हमारी सरकार एक साल पहले गई है, मैं आप कहिए तो मैं एक दर्जन काम एक सांस में गिना सकता हूं जो पब्लिक के काम है।
जी जी जी।
वो हमारी पार्टी का कोई दफ्तर नहीं है जो तेरह सौ करोड़ में बन गया हो, उसका मैं नाम नहीं लूंगा।
जी।
वो तो वैसा ही है जैसा दो हज़ार बारह दो हज़ार सात में था, उसमें कोई बदलाव नहीं हुआ है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो दो साल में एक कार्यालय बहुत सुंदर सा बन गया वर्ल्ड क्लास का। और मोदी जी इस देश के प्रधानमंत्री हैं, वर्ल्ड के प्रधानमंत्री नहीं है।
जी।
हाँ, मोदी जी को चूंकि हो सकता है कोई बचपन की ख्वाहिश रही हो कि वो दुनिया विश्व भ्रमण करेंगे, तो उसको पूरा करने के लिए वो प्रधान प्रधानमंत्री का पद इस देश की जनता से मांगा और प्रचार मंत्री बनके इस देश में सिर्फ और सिर्फ प्रचार किया अपनी भाजपा की सरकार का और अपनी भाजपा की पार्टी का चुनाव के लिए।
हम्म। हम्म।
काम क्या किया है वो हकीकत से बहुत दूर है। मैं एक एग्जाम्पल बड़ा छोटा से दे रहा हूं।
हम्म।
मैं आज एक लाई चने के ठेले पे गया, मैंने उससे सिंपल बात पूछी, और कैसे हो भाई, ठीक हो? कहें भैया बहुत बड़े देते हैं। हम कहे क्यों? कहें हमने कमल के फूल को वोट दिया था, बाई कास्ट वो जात का लोधी था। मैं इसलिए बता रहा हूं कहना हमने अच्छे दिन के लिए वोट दिया था और आज उससे भी बुरे दिन है।
हम्म।
ये मेरा कोई मनगढ़ंत नहीं है, एक मैं ठेले वाले की बात बता रहा हूं और बदायूं जिले का रहने वाला।
हम्म। जी।
तो जब एक छोटा सा इनका कैडर वोटर है वो, वो अगर इस तरह की बात कह रहा है तो आप कल्पना करके देखिए कि समाज में लोगों के प्रति, इनकी सरकार के प्रति किस तरह एक गुस्सा है।
हम्म।
वो बटन दबाने का इंतजार कर रहा है। जैसा कि आज आप देख लीजिए कि बीजेडी ने उड़ीसा में इनको पटकनी दी और मध्य प्रदेश में भी पटकनी खाए।
जी जी। चलिए, ये एक विपक्ष बोल रहा है या मनोज जी बोल रहे हैं? ये मनोज जी की राय है या विपक्ष बोल रहा है?
आलोक जी, आलोक जी, आलोक जी, मेरे मित्र बहुत अच्छा बोल रहे हैं।
हाँ हाँ। हम्म।
मैं ये पूछना चाहता हूँ मेरे मित्र से, जब भर्ती होती है तो सब एम्प्लाई कर, सब भर्ती होती है। आज जात विशेष को क्यों देते हैं? जब नौकरी में रिजल्ट निकलता है
जी।
इस पे मत करिए
तो एक ही जात को
जी
आप कुछ चीजों पे,
निकलता है।
जी।
मेरी बात सुनिए, पीएससी की अगर भर्ती होगी तो सारी जातियों ने भर्ती की थी, तो एक ही को क्यों भर्ती में आते?
भ्रष्टाचार, जातिवाद, इन सब में बात मत करिए। आप बोलने लायक नहीं हैं, आप बोलने लायक नहीं हैं,
वो क्या योग है ज्यादा?
जी।
मेरी एक चीज कहने का मतलब है, अगर पीसीएस की परीक्षा देते हैं, सारी जातों की परीक्षा देते हैं, एक विशेष क्यों आते हैं?
आप बोलने लायक ही नहीं हैं।
मैं ये पूछना चाहता हूं अपने मित्र से, आज लैया चने का बात कर रहे हैं, मेरी बात कह रहा हूं, जिस तरह से
मैं कह रहा हूं आप इस जाति के पे बोलने लायक ही नहीं है, भ्रष्टाचार पे बोलने लायक नहीं है।
जी।
आप बता रहे हो,
छोड़िए आप बात, भ्रष्टाचार पे आप नहीं बोल सकते हैं,
चलिए चलिए, मैं मैं मैं
मेरे मित्र,
ना ही जातिवाद पे
उपचुनाव को लेकर के फोकस
मेरे
बोल
कर रहा हूं।
मित्र
सकते हैं।
मैं मैं दो दो हजार उन्नीस को लेकर के बात कर रहा हूं।
जिस तरह से आप तिलमिला रहे हैं वो चीज मैं
सर
अरे
बताना चाहता हूं। अरे
सर
बताओ ना, अच्छा
पुलिस की भर्ती
ओमकार
उत्तर प्रदेश में
होती है तो एक ही
जी के पास आ रहा हूं,
डीएम किस जात
जात की
ठीक
के हैं
निकलती है, पीएससी की
है, एक एक करके सर, एक
बताइए ना।
भर्ती होती है एक ही जात की निकलती है, डॉक्टर की भर्ती होगी तो एक ही जात की निकलती है, क्या सारी जात नहीं होती उस समय?
एक करके या देखिए जो लोग सुन रहे होंगे वो क्या उन,
वो भी तो इम्तिहान देते हैं।
ठीक है सर, हो गया, एक एक करके सुनेंगे।
यही तो कह रहा हूं।
अब मैं ओमकार जी के पास आ रहा हूं, जो उपचुनाव सर हो रहे हैं ओमकार जी, लेकिन इससे कहीं ना कहीं 2019 का ट्रेलर जरूर कहा जा रहा है, नहीं लग रहा?
देखिए 2019 का ट्रेलर हम इसको इसलिए नहीं मानते हैं कि दो इलेक्शन से कोई मतलब नहीं होता है, जो सच बात है।
हम्म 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 लेकिन बड़े नाम जो दिग्गज है ना चुनाव में, इसलिए मैं कह रहा था, बाकी दो सीटें कोई मायने नहीं रखती हैं।
ऐसे कहने को तो हम दो जगह जीते, सुन ले आलोक जी मेरी बात सुन लीजिए, मेरी बात सुन लीजिए। नहीं, अगर अगर ये दो उस हिसाब से देखा जाए तो अगर ये दो नहीं जीते हैं तो इनको सब हार जाना चाहिए।
हाँ जी।
बड़े नाम का अगर यही ट्रेलर ये समझते हैं कि हम अपनी सीट जिता ले जाएं बाकी से कोई मतलब नहीं है तो इसका मतलब सब हार जाए, हार गए ये, तो वो नहीं है। हम तो कहने को तो हम कह सकते हैं हम राजस्थान जीते हैं, हम जो है मध्य प्रदेश जीते हैं और हम गुजरात में बहुत अच्छी पोजीशन में आए हैं, आपको तो रोक के खड़ा कर दिया हमने।
जी।
तो इसलिए जो इस चुनाव में उसका अगर लिया जाए तो, तो हम प्लस पॉइंट में हैं, हम माइनस में नहीं हैं।
हम्म
हम राजीव जी की एक बात का जवाब देना चाहते हैं जो बार बार ये बताते हैं कि हमने बहुत बड़ा एमओयू साइन किया है।
हम्म ठीक है जी।
इनको मालूम नहीं है कि यहाँ उत्तर प्रदेश में तो चार लाख अट्ठाईस हज़ार करोड़ का ही एमओयू साइन हुआ है।
हम्म
गुजरात में 2011 में 20 लाख करोड़ का एमओयू साइन हुआ था और क्रियान्वित जानते कितना हुआ था?
जी।
उनतीस हज़ार आठ सौ तेरह करोड़ रुपए।
जी।
तो पहले आने दीजिए धरती पर क्या है।
चलिए गुजरात बाद में जाइए, पहले जिनके साथ गठबंधन किया है वो भी पचासी हजार करोड़ का उन्होंने भी करा था, दस
आने नहीं, मैं मैं क्या बता रहा हूं, मैं बता रहा हूं जो समिट बहुत होती रहती है।
ये मित्र
आलोक जी,
परसेंट भी नहीं आ पाए थे,
ये
आलोक जी
उनकी भी तो बात करिए,
मित्र पहले भी सरकारें
समिट बहुत होते
गुजरात क्यों पहुंच गए?
करती थी,
रहते हैं।
हाँ
लेकिन उसने काम
आलोक जी
हाँ चलिए ठीक है, ठीक है,
तो किया, योगी जी ने बुलाया तो।
समिट बहुत होते रहते हैं और समिट होने के बाद क्रियान्वित कितना होगा, ये आज पहली बार समिट नहीं हुआ है।
नहीं ठीक है, हाँ।
इसमें एक ही चीज अच्छी हुई है कि प्रधानमंत्री आए, बाकी हमेशा समिट हुआ है, हर सरकार ने समिट कराया है और हर
जी। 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 जी
देखिए इसको आलोक जी, ये उत्तर प्रदेश की नजीर होगी।
सरकार सब जगह गई है वो इनवाइट करने के लिए, और कुछ चीजें आई भी है उसमें।
ठीक है, ठीक है, ठीक है।
मैं बिल्कुल आपको स्पष्ट
चलिए मैं समिट को लेकर भी
तो अगर
बता रहा हूं,
बात
आता है तो हम हाँ
इसमें कमेटी बन गई है, बारह आईएएस उसमें बैठने जा रहे हैं।
करूंगा, लेकिन मैं अब मैं जिस विकास की बीजेपी, जिस जिस विकास की बीजेपी बात कर रही है उसको लेकर के मैं रामेश्वर जी से एक सवाल का जवाब लूंगा।
हाँ उसी विकास की, उसी विकास की बात कर उसी विकास पर मैंने आपका ध्यान आकर्षित कराया।
रामेश्वर जी, विकास की बात करती है बीजेपी, लेकिन कहीं ना कहीं जो हिंदुत्व की बात करती है लगातार, चाहे वो संघ प्रमुख की बात हो उन भागवत की, और चाहे वो तमाम सारे मुद्दे, चाहे वो साक्षी महाराज जी जैसे लोग हों, कि तो कहीं ना कहीं हिंदुत्व की चाशनी में जो डुबो डुबो कर गरम गरम विकास की जलेबी जो पेश करते, ये भी कहीं ना कहीं सवाल खड़े करते जो दोहरा चरित्र, इसीलिए विपक्ष को कहने का भी मौका मिलता है।
देखो आलोक, हाँ, ये हिंदुत्व बोलते नहीं मुझसे।
हम्म
ये अभी जो मेरठ में भी हुआ है तीन लाख का समागम, इसको इन्होंने राष्ट्र शब्द दिया था, राष्ट्रोदय, ठीक है।
हम्म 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 राष्ट्रोदय, जी जी
तो इनकी एक परिभाषा है और मैंने कहीं कहा था आप ही के यहाँ कि इस देश में जंग इस बात की है कि ये ये कहेंगे हम धर्मनिरपेक्ष हैं और उसकी परिभाषा भी देंगे।
हम्म हम्म। जी।
हमारा संविधान है, उसके अनुरूप ये भी काम करते हैं, सारी सारी पार्टियाँ करती है, हमारा संविधान धर्मनिरपेक्ष है। तो हम अपनी तरफ़ से चस्पा कर दें हिंदुत्व का, उसका मतलब नहीं है। जंग किस बात की है? जंग इस बात की है कि धर्मनिरपेक्षता की अवधारणा भी अलग अलग है।
हम्म हम्म।
किसके सपनों का के धर्मनिरपेक्षता? भगत सिंह के सपनों की धर्मनिरपेक्षता या या गोलवलकर जी के धर्मनिरपेक्षता की अवधारणा?
गांधी जी के। जी जी।
वो कहते हैं कि सारे हिंदू धर्मनिरपेक्ष हैं और जो मुस्लिम भी हैं वो उनका डीएनए देख लीजिए, वो भी प्रकारांतर से हिंदू हैं।
हम्म। हम्म।
तो ये अलग अलग व्याख्याएँ हैं, लेकिन इस बात में इस देश के धर्मनिरपेक्ष शक्तियों का जो कुल लड़ाई है वो ये कि किसके सपनों का भारत बनाना है।
हम्म। भारत। जी जी।
भगत सिंह के सपनों का, उस धर्मनिरपेक्षता का जो हमारे भारतीय संविधान में धर्मनिरपेक्षता की व्याख्या है उसके अनुरूप, या कोई नई परिभाषा। पहली बात। जहाँ दूसरी बात विकास की, बहुत अच्छी बात है, समिट हुई और बहुत ही स्वागत जो बाग है। जो योगी जी और उनके कारकुनों ने, अधिकारियों ने किया और हर प्रदेश करता है। और जहाँ तक ये बात हो रही चार लाख अट्ठाईस हज़ार करोड़ की, मुझे याद आता है कि याद नहीं आता कि, कि किसी प्रदेश में नई सरकार ने उद्योगपतियों को न बुलाया हो।
जी। एमओयू
आप देखें तो पश्चिम बंगाल, वाइब्रेंट गुजरात ममता का है, हरियाणा का हुआ, सारे प्रदेशों में हुआ और तीन लाख करोड़ से लेकर पाँच लाख करोड़।
वाइब्रेंट गुजरात को लेकर के। जी। हम्म हम्म। जी।
उत्तर प्रदेश जैसे महाराज्य, जिसको मैं सबसे बड़ा राज्य कहूँगा, में चार लाख अट्ठाईस हज़ार करोड़ का एमओयू हुआ और इससे छोटे राज्यों में पाँच लाख करोड़ तक के में हुए। लेकिन पाँच लाख हो आठ लाख हो, सवाल ये है कि आप उसको धरती पर कितना उतार पाते हैं। पहली बात, ये उद्योगपति आकर अपने वायदों के अनुरूप वो करते हैं कि नहीं। हाँ, दो और सकारात्मक बात हुई है, जो डिफेंस कॉरिडोर की बात हुई, ये दरअसल सेंट्रल गवर्नमेंट की योजना है और जो रेल कोच फैक्ट्री, तो हम सकारात्मक रहना चाहिए, हम ये मान के चलना चाहिए और ये उम्मीद करनी चाहिए कि जितने भी ये साइन हुए हैं उसका 50 परसेंट भी अगर ज़मीन पर उतर जाए तो प्रदेश का बड़ा भला होगा।
जी।
और मैं ये जो उद्योगपति जि, जिन्होंने यहाँ एमओयू साइन किया है, इन्होंने पश्चिम बंगाल में भी साइन किया, इन्होंने हरियाणा में भी साइन किया है, मध्य प्रदेश में भी किया है, तो सवाल ये है कि वो कहाँ कहाँ लगाएंगे।
किया। जी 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 जी। जी।
कई झोल भी दिखते हैं, जैसे एक आदमी घूमता टहल एक हज़ार करोड़ अब मैं एक फ़िल्म फ़िल्म इंडस्ट्री के तो
जी। जी। जी चलिए, इस वक्त एक अपडेट भी मिल रहा है, जो उपचुनाव मध्य प्रदेश में जो नतीजे थे उनमें बीजेपी दोनों सीटों पर कहीं ना कहीं हार गई। ये आपके लिए बैड न्यूज है राजीव जी।
आलोक जी, चुनाव उपचुनाव कुछ भी है, लेकिन मैं एक चीज़ ज़रूर बताना चाहता हूँ, उत्तर प्रदेश की जनता का विश्वास योगी सरकार में बढ़ा है और निश्चित हमारे पत, मित्र पत्रकार जी कह रहे थे, और निश्चित मैं आपको एक चीज़ ज़रूर बताना चाहता हूँ, जिस तरह से मैंने जनता के बीच में मैंने बातचीत की, उससे लगता है कि आज नौजवानों के चेहरे खिल गए हैं।
हम्म। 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 हम्म।
निश्चित आप ये बिल्कुल ये कह रहे हैं कि पश्चिम बंगाल में भी दस्तखत हुआ होगा, गुजरात में भी दस्तखत हुआ होगा, मध्य प्रदेश में भी।
नहीं, मैंने कहा कि वो उम्मीद है और होनी चाहिए।
मेरी बात मेरी बात सुन लीजिए, अपना उम्मीद मेरी बात सुनिए।
हम्म।
लेकिन सिंगल विंडो का कार्यक्रम यहाँ पे 10 आईएएस उसकी मॉडलिंग करने जा रहे हैं।
हम्म।
ये पूर्व सरकार में भी था, ये पूर्व सरकार में भी था, सिंगल विंडो योजना पूर्व सरकार में भी थी।
मेरी बात सुन लीजिए, पहले आईएएस होते हुए, लेकिन उसकी योगी जी पैनी निगाह, योगी जी पैनी निगाह रखे और निश्चित आपको बता रहा हूं, आपने देखिए, आप प्रिय मित्र, आप आपने पांच साल में तो आपने कुछ किया नहीं, जब आप नौ ग्यारह महीने में योगी सरकार ने पूरा काखा खींच दिया तो आप लोग घबरा रहे हैं।
अरे प्रचार करने फुर्सत नहीं पाते हैं और बता रहे जैसे प्रधानमंत्री जी पैनी निगाह रखे हैं, इतनी पैनी निगाह थी चौकीदार की कि चौकीदार जी ने छोटे मोदी को वन बाय वन भारत से बाहर कर दिया।
उत्तर प्रदेश में काम होने जा रहा है, उत्तर प्रदेश बदलने जा रहा है, बिल्कुल।
अरे इतनी पैनी निगाह मत रखे, इतनी इतनी पैनी निगाह मत रखिए।
चलिए बहस पर फोकस करिए, नहीं तो फिर नीरव मोदी पर डाइवर्ट हो जाएगी। चलिए, लेकिन राजीव जी एक सवाल लगातार उठ रहा है कि जो मेरठ में जो मोहन भागवत ने जो बयान दिया है कि सारे हिंदुओं को एकजुट हो जाना है, यह अपने आप में कहीं ना कहीं सवाल खड़े करता है कि एक तरफ सबका साथ सबका विकास की बात करती है, दूसरी तरफ इस तरीके की कट्टरवादी जो सोच है, ये तमाम सारे सवाल खड़े करती है। फिलहाल बड़ी बहस जारी है, हम यहां पर एक छोटे से ब्रेक रुक रहे हैं, बाकी मेहमान हमारे साथ बने हुए फौरन हाजिर होते हैं।
जो दे रहा है ये लखनऊ में
तो उपचुनाव के नतीजे दोनों कद्दावर नेताओं का लिटमस टेस्ट साबित होंगे, तो पक्ष विपक्ष सभी के लिए आगे के कुछ संदेश देने वाले भी होंगे। मैं रामेश्वर जी के पास एक बार फिर से आऊंगा। जीत हार तो एक जगह है, अपनी अपनी जगह है, होती रहती है, लेकिन जरा सीधी तस्वीरें जरा इस वक्त आ रही मध्य प्रदेश से, जरा पहले उन तस्वीरों पर गौर करेंगे। तो यहां पर यह कांग्रेस कार्यालय की तस्वीरें हैं, जहां पर यह कांग्रेस प्रत्याशियों में किस तरीके से जो कार्यकर्ता हैं वहां पर
लड़ा गया, ये जनतंत्र और जनता की जीत है।
तो ये कांग्रेस के लिए कहीं ना कहीं एक अच्छे संकेत है। मैं ओमकार जी से भी इस सवाल का जवाब लूंगा, लेकिन मैं रामेश्वर जी से इस सवाल का जवाब ले रहा था कि जीत और हार से अगर थोड़ा सा ऊपर उठें तो आने वाले समय में किस तरीके की राजनीति के संकेत मिल रहे हैं। ये दो उपचुनाव, हालांकि दो सीटें, लेकिन ये दो सीटें अपने आप में कहीं ना कहीं काफी अहम है।
देखिए, इस समय जो देश का परिदृश्य है चुनावी,
हम्म जी जी
उस परिदृश्य में निश्चित तौर पर विपक्ष को एकजुट होकर संघर्ष करना है, इसकी लगातार कोशिशें हो रही हैं, वो विफल हो रही हैं।
हम्म हम्म।
हार जीत निश्चित तौर पर दो सीटों से या उपचुनाव से केंद्र सरकार का आकलन नहीं हो सकता। ये जो उत्तर प्रदेश में दो उपचुनाव है, इससे भी केंद्र सरकार का आकलन नहीं हो सकता, राज्य सरकार को नहीं हो सकता। लेकिन यह एक संकेतक तो है ना, और यह संकेतक है तो यह संकेतक सिर्फ चुनावी रणनीति के लिहाज से भी है।
हम्म हम्म।
और चुनावी रणनीति में अगर दो उपचुनाव में भी एक दूसरे के पसंद करने वाले लोग भी संयुक्त विपक्ष के उम्मीदवार नहीं खड़े कर सकते, आपस में परामर्श नहीं कर सकते, तो भावी राजनीति की दिशा क्या होगी अभी बिहार में दिखाई पड़ रहा है।
जी।
तो क्या स्वरूप आएगा मुझे अभी कहना बड़ा मुश्किल है, लेकिन मुझे लगता है कि अगर विपक्ष कॉमन मिनिमम प्रोग्राम के साथ संयुक्त रूप से संघर्ष नहीं करता है, मैदान में नहीं उतरता है, तो वो मोर्चा नहीं फतह कर पाएंगे जिस उम्मीद के साथ तैयारी हो रही है।
जी।
और इस चुनाव में, उपचुनाव में ये कमजोरी दिखाई पड़ी, पहली बात।
जी। जी जी।
दूसरी बात, दूसरी बात कि दो उपचुनाव में एक तो भाजपा का गढ़ है, ये मान के चले, लेकिन जिस चुनाव में ये जो पहली बार भाजपा की एक सीट बनी है फूलपुर, जो नेहरू जी लड़ते रहे हैं, नेहरू जी जीतते रहे हैं और बहुत सारे दिग्गज, पहली बार भाजपा की वो सीट बनी, वहाँ के मिसमैनेजमेंट की भी बातें कर रहे हैं, लेकिन वहाँ एक तीसरा मोर्चा अतीक अहमद, जो कभी इन्हीं पार्टियों के कैंडिडेट थे और जो जीते थे, तो इन्होंने एक तरह से मायावती के अनुपस्थित के बावजूद वो बढ़िया संघर्ष कर सकते थे, एक बढ़िया मोर्चा, मतलब अगर वोटिंग परसेंट भी बढ़ाते तो भविष्य के लिए 2019 के लिए एक संजीवनी होती, जैसे उपचुनाव से संजीवनी मिल रही है।
हम्म हम्म। जी। जी। चलिए।
लेकिन इसमें विपक्ष, इस अवसर में विपक्ष,
जी। बिल्कुल विपक्ष अगर शायद एकजुट होता तो शायद कहीं ना कहीं मुकाबला कहीं ना कहीं दिलचस्प होता।
हाँ, विपक्ष ने अवसर खोया है।
ओमकार जी, आखिर गठबंधन को बा, की बात करें तो अगर नहीं, अब लगता है कि अगर शायद मिलकर के लड़ते तो शायद अच्छी चुनौती देते।
नहीं, देखिए, हर पार्टी का अपना एक व्यू होता है और कार्यकर्ता इस गठबंधन से थोड़ा सा हमारे यहाँ निराश थे, हताश थे।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
ऐसा ही समाजवादी पार्टी में भी रहा होगा, क्योंकि हर आदमी चाहता है कि यहाँ पर हमारा कैंडिडेट जीते, हमारा जीते।
हम्म। जी।
तो कार्यकर्ता हताश न हो, हमने इस हिसाब से निर्णय लिया और हमने ये तय किया कि हमको अकेले ही जाना चाहिए मैदान में, क्योंकि हमारी अच्छाई बुराई हमें पता चले, क्योंकि हम किसी की अच्छाई बुराई को हम ले, हमारी अच्छाई बुराई वो ले, और दोनों सफ़र करें, उससे बेहतर यह है कि अकेले मैदान में जाना चाहिए।
जी। हम्म।
हमने ये निर्णय लिया और इसके हिसाब से हम गए।
जी। तो ये गठबंधन से पहले नहीं सोचा था क्या सर?
गलतियां होती हैं।
हाँ हम्म जी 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 तो जी जी तो तो मनोज जी, अब क्या अफसोस हो रहा है कि इस गठबंधन को लेकर कांग्रेस के साथ?
जब उस समय हमने गठबंधन किया अच्छे के लिए, जनता ने नकार दिया, तो जनता के फैसले को तो मानना पड़ेगा ना। अगर जनता के फैसले को नहीं मानेंगे तो फिर हम कहाँ खड़े होंगे? जनता ही तुमको सुनती है।
क्या ये तो बातों से तो ऐसे ही लग रहा है। हाँ हम्म
देखिए, मैं एक बात लगातार कहता हूं और उस बात को फिर से दोहरा रहा हूं कि जैसे ही मैं रामेश्वर जी की बात को मान लूं या मैं आपकी आलोक जी बात को मान लूं
ले जाओ।
हम्म
तो बिल्कुल क्लियर हो जाता है। हम गठबंधन में आए और सारी पार्टियां मिलकर अगर बीजेपी से लड़ते हैं तो हम कहीं ना कहीं बीजेपी को एक मजबूत स्थिति देते हैं कि वो बहुत ताकतवर है और विपक्ष कमजोर है।
जी जी हम्म हम्म जी जी
इसकी आवश्यकता नहीं है। शाइनिंग इंडिया का हश्र ये देश दे चुका है। कोई गठबंधन नहीं, यूपीए लड़ा था, हमारा दल अलग लड़ा था, मायावती जी अलग लड़ी थी, और किस तरह से इनका शाइनिंग इंडिया धराशायी हुआ था ये मुझे बताने की जरूरत नहीं है।
हम्म
और वो छह साल का कार्यकाल, बिल्कुल उस कार्यकाल को जिसमें मैं कहूंगा कि हाँ रियल में कुछ काम इस देश में हुआ था।
जी
यहां तो सिर्फ दो ही चीजें हुई हैं, एक लफाजेबाजी और एक जुमलेबाजी, इसके अलावा कुछ नहीं हुआ।
हम्म हम्म
और मुझे दुख है कि पहली बार मैं अपने देश के प्राइम मिनिस्टर को, जिसको लोग मजबूत प्राइम मिनिस्टर कहते हैं, उनका किस तरह से, किस तरह से सोशल मीडिया से लेके वो कहां कहां किस तरह से प्राइम मिनिस्टर की गरिमा एक होती है, किस तरह मजाक उड़ा, वो शायद बिल्कुल नहीं अच्छा था।
जी हम्म जी चलिए मैं आपसे सवाल पूछूंगा। नेताजी ने तो साफ तौर पर कहा है कि पार्टी के प्रचार में वो शामिल नहीं होंगे किसी भी तरीके से, लेकिन कैसे अब जीत मिलेगी, लेकिन इस सवाल का जवाब मैं लूंगा। लेकिन ओमकार जी को जाना है। ओमकार जी जाने से पहले मैं आपसे चाहूंगा एक फाइनल कमेंट कि मध्य प्रदेश, राजस्थान के उपचुनाव के नतीजे आए, उसमें भी कांग्रेस ने जीत का परचम लहराया, और अब मध्य प्रदेश में भी किस तरीके से हम तस्वीरें भी अभी दिखा रहे थे कि कांग्रेस के कार्यालय में कार्यकर्ता किस तरीके से खुशी से सराबोर नजर आ रहे हैं, वो भी होली के पहले जबरदस्त होली का नजारा नजर आ रहा है। ये चीजें कितनी बूस्टअप कर रही हैं?
देखिए, ईश्वर ने विजय हमको देनी शुरू कर दी है और हम विजय करते हुए आ रहे हैं।
हम्म
उत्तर प्रदेश में भी हमारी विजय होगी और इसी के साथ आपके चैनल के माध्यम से आपके दर्शकों को, उत्तर प्रदेश के लोगों को होली की बहुत बहुत शुभकामनाएं।
हम्म जी चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया ओमकार जी।
और
तो ओमकार जी ने भी देखिए सबको होली की शुभकामनाएं दी और पूरी तरीके से बूस्टअप नजर आ रहे थे। सर, LIVETODAY परिवार आपको भी बहुत बहुत होली की हार्दिक शुभकामनाएं देगा। फिलहाल बड़ी बहस जारी, एक छोटे से ब्रेक के लिए रुक रहे हैं, फौरन हाजिर होते हैं। तो ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। हम बात कर रहे हैं सीएम योगी और केशव प्रसाद मौर्य के लिटमस टेस्ट की। ब्रेक में जाने से पहले तमाम सारी चीजों को लेकर के हम बात कर रहे थे, रामेश्वर जी से भी बहुत सारी चीजों को समझ रहे थे। राजीव जी आपके पास आएंगे, जो लगातार जो माहौल बन रहा है, कहीं ना कहीं अगर बात करें विपक्ष अगर शायद एकजुट होता तो आप लोगों को एक इतनी अच्छी अपॉर्चुनिटी शायद नहीं मिलती, जद्दोजहद ज्यादा करनी पड़ती।
आलोक जी, आपको मालूम होना चाहिए विधानसभा में दोनों मिल के लड़े थे और क्या नतीजा निकला।
हम्म हम्म।
देखिए एक चीज आप मेरी बात सुनिए ना, विधानसभा में वो भी लड़े थे और उनको अपने विधायक तक का नहीं मिले थे, उनको जो कैंडिडेट मिलने चाहिए थे।
नहीं, वो तो हाँ हाँ। हम्म। हम्म।
पिचहत्तर सीटों पे 403 में पिचहत्तर सीटों पे कांग्रेस लड़ी थी।
हम्म।
मैं एक चीज़ कहना चाहता हूँ, सारे विपक्ष लड़के भी देख लिया, भारतीय जनता पार्टी ज़मीन पे काम करती है और भारतीय जनता पार्टी की जो काम की शैली है वो निश्चित है।
हम्म। आपने कहा ना काम करती लेकिन काम नजर नहीं आ रहा है ना।
बिल्कुल नजर आ रहा है, जनता को नजर आ रहा है, इनकी आंखों को चश्मा लगवाना पड़ेगा, टेस्ट कराना पड़ेगा।
हाँ। जी जी
वो काम चुनाव जीतने के लिए
मेरी बात सुनिए ना,
जी।
करती है,
और जिस तरह से हम लोग ने काम किया और हमने बूथ
हम्म
चुनाव जीतने के लिए।
मैनेजमेंट किया, हमने गोरखपुर की जनता जिस तरह से हमारी पूरी लग रहा है कि चुनाव में हम जा रहे हैं, हमने देखा संपर्क।
हम्म। अच्छा राजीव जी बहुत बड़ी बात नहीं करते, लेकिन कोई ऐसे पांच चीजें बता दीजिए जो बहुत सक्सेस आप लोगों की रही हो, जिनके दम पर आप जीत की गारंटी ले रहे हैं कि ये दोनों सीटें आप ही के पाले में आएंगी।
देखिए, पहला काम जिस तरह से हमने किसानों को विश्वास जमाया और जिस तरह से हमने धान की फसल को दुगनी करा तो और जिस तरह से हमने गन्ना किसानों, मेरी, मेरी बात सुनिए ना
हाँ। हम्म। सर, किसानों के चेक को लेकर के, उनके समर्थन मूल्य को लेकर के कहां किसान थे?
क्या बात
आलोक जी, क्यों
दूसरा बताइए।
है,
अच्छा चलिए
नहीं बात कर रहे?
एक रुपए
दूसरा
छत्तीस
का लोन
बताइए, कहां,
हजार सौ करोड़
माफ किया,
क्यों क्यों आपने मजाक किया
दिया, नहीं दिया हमने? अगर
एक लाख।
था, मजाक किया
हमने दिया तो
आप
था, ये
निश्चित दिया
बताइए कितना पैसा पांच
शायद चुनाव में इसका जवाब भी दे किसान। हाँ हाँ जी हाँ
ना। मेरी बात सुनिए, और किसान इसका जवाब देने जा रहा है गोरखपुर में, निश्चित जवाब देगा, जो दूसरी फूलपुर में भी देने जा रहा है। लेकिन एक चीज सुनिए, जो काम उपलब्धि के काम है, जो काम हमने करने जा रहे, जितना बड़ा बजट दे दिया,
हम्म
करने जा रहे हैं फिर,
सात पॉइंट पर
जी
अरे कर चुके क्या हैं ये बताइए ना,
ज्यादा पांच पॉइंट पर दिया, मेरी बात सुनिए ना, ग्यारह महीने,
हाँ
कर क्या चुके हैं?
और जिस तरह से बजट आया, बजट से बजट
आलोक जी का सवाल है, क्या कर चुके हैं अब तक?
जी
देखने के बाद विपक्षों की हवाई उड़ गई। जिस
अरे वाह,
सर, बजट तो हमने खूब देखा, यूपी समिट में निवेश भी खूब देखा, बिल्कुल सेम जो है डिजिट आई है दोनों की, यूपी का बजट की और इसकी, लेकिन हकीकत में सवाल यह कि कब तक आएंगी चीजें, लेकिन सारी दिक्कतें जस की तस हैं, कोई नया प्लान अभी तक नहीं सामने आया, विपक्ष तभी तो सवाल उठा रहा है।
तरह से विपक्ष ने कहा, देखिए हम लोग ने सार, सारा रोड मैप, आलोक जी रोड मैप बन चुका, पूर्वांचल को भी अलग हमने व्यवस्था करके दी, हमने पूर्वांचल एक्सप्रेस की भी व्यवस्था करी, गोरखपुर को लिंक भी कर पूर्वांचल मेन रोड से जोड़ने का काम 500 करोड़, मैंने काम बहुत किया, मैंने बुंदेलखंड के लिए व्यवस्था करी है, ऐसा नहीं है उन बुंदेलखंड को नेशनल हाईवे देने जा रहे हैं, 200 करोड़ अलग देने जा रहे हैं।
जी। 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 हम्म
और निश्चित आप बता रहे हैं जिस तरह से काम की योजना बनी और जिस तरह से काम क्रियान्वित होगा, हमारा वो काम नहीं है कि हमने काम कर दिया पैसा सारा खत्म हो गया, वो प्रोजेक्ट पूरा नहीं हुआ। हमारा जो काम चालू हो रहा वो प्रोजेक्ट भी खत्म होगा और पैसे उतनी ही पैसे सीमा में होगा।
जी। चलिए फिलहाल ये कहीं ना कहीं दोनों का लिटमस टेस्ट है। मनोज जी, सवाल ये कि जब आप लोगों के पास एक अच्छा मौका था गठबंधन को एक साथ में लेकर के अगर चलते चुनाव लड़ते तो नहीं बेहतर होता शायद।
देखिए मैं इस पे थोड़ा सा खुल के बात करना चाहूंगा आपके चैनल पे, और मैं चाहूंगा पेशेंस भी रखें लोग।
हाँ हाँ जी जी हम्म हम्म
देखिए इस बारे में मैं एक बात जरूर कहूंगा कि कांग्रेस को अपना दिल बड़ा करना पड़ेगा।
हम्म अब चले गए जब ओमकार जी, उसके बाद आप कह रहे हैं।
फिर फिर मैं आपको बता, सुन रहे हैं तमाम सारे लोग सुन रहे हैं, और मेरी बात से रामेश्वर जी भी इत्तेफाक रखेंगे, क्योंकि कांग्रेस राष्ट्रीय पार्टी है, बड़ी पार्टी है।
हम्म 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 हम्म
कांग्रेस के साथ एक दिक्कत है, वो उत्तर प्रदेश में तो हक देना चाहती है, लेकिन अगर जो भी क्षेत्रीय दल हैं जिनकी साख दूसरे प्रदेशों में भी दो चार दस सीटों की है, वहां पे उनका नजरिया बदल जाता है।
हम्म
इस बात को समझना पड़ेगा। अगर उसको एक अच्छी लड़ाई बीजेपी से लड़नी है, हमारा अपना वोट बैंक है, जनाधार है, हमारे काम है, उसी को लेके हम फिर जाएंगे 19 में, और वो हमारा इतिहास गवाह है कि हम 39 सीट तक इस प्रदेश में जीते हैं, तो हमें कोई बहुत ज्यादा दिक्कत की बात नहीं, लेकिन कांग्रेस को दिल बड़ा करना पड़ेगा और अगर बीजेपी से लड़ना है तो सबको साथ लेके चलना पड़ेगा और मैनेजमेंट करना पड़ेगा बेहतर।
हम्म जी। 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 चलिए, बीजेपी को अगर दूर भगाना है, हटाना है तो सबको साथ लाना होगा। मैं रामेश्वर जी के पास एक बहुत अहम सवाल का जवाब लूंगा। बीजेपी ने भी अपनी बात रखी, अपने प्रत्याशी लड़ाए, आपको कांग्रेस की बात करें, समाजवादी, लेकिन इस बीएसपी की खामोशी को लेकर के सर क्या कहेंगे?
हम्म। देखिए, मैं बीएसपी खामोशी की बात के साथ और भी दो तीन बातों पर, बीएसपी के लिए तो मेरा ये कहना है, ये बसपा की हमेशा की रणनीति रही है।
हाँ, हाँ जी। हम्म, हम्म।
साथ ही बताएंगे वो उपचुनाव नहीं लड़ती। हालांकि पहली बार बसपा तो स्थानीय निकाय के चुनाव में भी सिंबल साथ नहीं जाया करती थी, वो इस बार गई थी, लेकिन बसपा उपचुनाव नहीं लड़ती, ये बसपा की पुरानी रणनीति है, तो उस, उसकी इसी रणनीति का हिस्सा मानना चाहिए और बसपा की इस रणनीति का फायदा विपक्ष को उठाना चाहिए था, जो नहीं उठाया।
नहीं दिया था, हाँ, लेकिन इस बार दिया।
दूसरी बात, विकास की जहाँ तक बात हुई है, एक साल अभी पूरे नहीं हुए किसी नई सरकार के और इतनी बहुमत की सरकार है, तो हम बतौर पत्रकार, राजनीतिक दल हैं तो कुछ भी अच्छा करें तो खारिज कर देंगे, सपा ने कुछ अच्छा भी किया है तो भाजपा उसको सब बुरा बुरा कहेगी, ये, ये राजनीतिक राजनीतिक बयानबाजियां हैं।
हम्म, हम्म। ये चलता रहता है, हाँ।
लेकिन हम इतने जल्दी, हम ये मानते हैं कि बहुत सारे एमओयू साइन करके, बहुत सारी कोशिशें करके उसको जनता को नहीं समझा पाए, तो ये तो अखिलेश भी कहते हैं कि भाई हम समझा नहीं पाए जनता को, तो आपने ये मौका दिया कि वो बहका ले गए, भटका ले गए, तो आप इस बात को मानिए।
हम्म।
तो आप पाँच साल तक एक गम, जिम्मेदार गंभीर विपक्ष के तौर पर काम करिए और जनता में अपना भरोसा कायम कीजिए। जनता ने आपको जो जनमत है वो इसी के लिए है, और यह उम्मीद करिए इस देश के लिए, इस प्रदेश के भविष्य के लिए, जो हमारे यहाँ भोजपुरी में कहते हैं लोढ़ा डिमलाना, कि मतलब भाजपा सब काम खराब है खराब करे। उम्मीद करिए कि भाजपा बेहतर काम करे, क्योंकि जब बेहतर काम करेगी तब आपके लिए और बेहतर काम की गुंजाइश बनेगी, एक बेहतर विपक्ष के तौर पर इस लोकतंत्र के लिए।
जी जी। बेहतर। जी। जी।
मैं ना उम्मीद नहीं हूँ, मैं बहुत ही आशावादी हूँ। और एक साल हुआ है, अखिलेश के समय में अधिकारियों ने जिस तरह अखिलेश को let down करने की कोशिश की, इससे भी सीखना चाहिए कि कहीं योगी जी को ये अधिकारी फिर न let down कर दें। अखिलेश को किया है, इनको भी न कर दें। तो अंततः तंत्र तो ये प्रशासनिक अधिकारी चलाते हैं, इम्प्लीमेंट करते हैं।
जी।
जहाँ तक चुनाव की बात है, ये लिटमस टेस्ट अब सरकार के लिए कम, ये दरअसल विपक्ष के लिए लिटमस टेस्ट ज़्यादा हो गया है। अगर इन उपचुनावों में अब सपा के लिए उनका आ, सरकार थी, फुल पे संगठन था, लेकिन उनको अपने कैंडिडेट नहीं मिले और वो एक ऐसी पार्टी का रहे वोट बैंक।
जी।
पिछले चुनाव में, विधानसभा चुनाव में वो पार्टी का कोई अस्तित्व नहीं था, इससे पहले लोकसभा चुनाव नहीं थे और आपको कैंडिडेट नहीं मिला।
बिल्कुल समाजवादी पार्टी में देख रहा है कि अखिलेश यादव कोई ऐसा जिताऊ चेहरा नजर नहीं आ रहा है।
एक मिनट, आपको कैंडिडेट नहीं मिला, आपके सपा के अपने कार्यकर्ता, समर्पित कार्यकर्ता नहीं मिले और आपने सबकी पसंद को किनारे करते हुए, दावेदारी किनारे करते हुए आपने एक सोशल इंजीनियरिंग की।
जी। हम्म।
तो इस तरह के एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं आप और ये आपकी कमजोरी को साबित करता है।
जी। जी।
दूसरे अतीक अहमद आ गए हैं फूलपुर में, तो जिस फूलपुर में आप एक बेहतर चुनौती दे सकते थे, वहाँ तो विपक्ष कितना खड़ा होता है, विपक्ष कितना वोट करता है।
जी। तो अतीक अहमद भी कहीं ना कहीं समीकरण बिगाड़ सकते हैं और चुनौती दे सकते हैं।
जी।
राजीव जी, एक अहम सवाल, जब काम किया तो डरना क्या? सवाल यह कि जब आप काम के बूते पर जनता के बीच जा रहे हैं तो देखिए फूलपुर में किस तरीके से केशव प्रसाद मौर्य डेरा डाले हुए हैं, इधर योगी जी पूरे गोरखपुर में वहां पर प्रचार कर रहे हैं और अपनी जीत को लेकर के बड़े बड़े दावे कर रहे हैं।
आलोक जी, कोई कर्म भूमि नहीं छोड़ता है और कर्म भूमि दोनों की वही है।
हाँ हाँ,
और मेरी बात सुन लीजिए, मेरी बात सुनिए, अगर अपनी कर्म भूमि में चुनाव हो रहा है रण क्षेत्र में, तो अगर कर्म भूमि में वो नहीं जाएंगे और वो जनता उनको जानती है, उनके चेहरे को जानती है, और जनता ने योगी के
वो कर्म भूमि नहीं प्रचार भूमि कर रहे हैं, खूब प्रचार खूब कर रहे हैं। नहीं जी। जी। हाँ, चेहरे को जानती उनको जानती, लेकिन उनके काम को नहीं जानती जिसको जाकर के वो बता रहे हैं।
बिल्कुल मेरी बात सुनिए ना योगी जी, और जिस तरह से उन्होंने दोनों जने कार्य किया, ऐसा नहीं है कि कार्य नहीं किया, कार्य ना किए होते तो चुनाव नहीं जीतते,
हाँ हम्म
कौन सा?
जी
निश्चित आप समझ लीजिए।
अरे काम का नाम बताइए ना।
और जिस तरह से रोडों का जाल बिछाया उन्होंने फूलपुर में, मैं पूछूंगा अभी अभी आप चुनाव में देखिए ना, आपको तो कैंडिडेट नहीं
हम्म जी
योगी जी का
मिले।
जी,
मेरी
सभासद हार गया,
वो सबके सब वो वो सब सवालों के जवाब दे रहे हैं, लेकिन जब बीआरडी की मौतों को लेकर के कौन जिम्मेदार है, एम्स को लेकर के सवाल, इन सवालों के जवाब जनता चाह रही है।
बात सुनिए, मेरी बात सुनिए जरा, मुझे बोलने दीजिए फिर आप बोलिए। आलोक जी, मेनिंजाइटिस की बीमारी में डेथ हुई थी, मैं पहले भी चुनाव
जी जी हाँ
कितने रुपए दिया,
सरकारों में हुई, लेकिन मेरी सरकार ने
जी,
उनके
बिल्कुल मेरी बात,
सब सवालों के जवाब मिल रहे
परिवार को कितनी मदद
सरकार
हैं, लेकिन
की?
ने उस अगर उस मेनिंजाइटिस की बीमारी का अगर उसने
गोरखपुर की जनता को जो सवालों के जवाब हैं वो नहीं मिल पा रहे। मनोज जी, मनोज जी सवाल का जवाब दीजिए।
देखिए सर, मैं यही बात कहूंगा कि आपने कौन सा काम किया गोरखपुर के लिए, कौन सा काम किया एक साल में?
हाँ हाँ।
मैं बार बार मैं केंद्र सरकार पे नहीं जाऊंगा। वो सांसद अब 11 महीने से मुख्यमंत्री हैं उत्तर प्रदेश के, उनकी ताकत असीमित ताकत हो चुकी है, आपने क्या कर दिया बताइए, कुछ तो बताइए। वो साबुन दिया था ना कि साबुन से नहा के आना योगी जी से मिलने, इस तरह के काम किए।
मनोज जी मनोज जी मनोज जी, जो गोरखपुर के, गोरखपुर की जनता के हैं, हैं,
और मैं फूलपुर की बात करता हूं, मौर्य जी अपने ही चेयरमैन को नहीं जिता पाए, आप बताइए, योगी जी अपने ही सभासद को नहीं जिता पाए।
हैं, हैं। अरे आप मेरी बात सुनिए, आपने तो हमारी डिबेट में कहा था कि मैं पूरा नगर निगम जीत के हुआ, आपका क्या हुआ?
आप बात करना चाहते हैं, देखिए हम विपक्ष में रह के भी शानदार जीत लेके आए, आप मेयर लेके जाइए ना, क्योंकि आप शहरों की पार्टी है और आप जीतिए शहरों में, हमें इससे कोई गुरेज नहीं है।
मैं आपने नहीं नहीं आपने आप क्या बात कर रहे हैं, आपने एक सीट नहीं जीत के आए आप आप बिल्कुल आप बिल्कुल मेरी हमने गांव तक का जड़ बना दिया, जो आज हम ना जीते होते आपको एक सौ उनचास सीटें ना मिलती, तीन सौ
आप, मैं कहता हूं सा, सारी शहरी सीटें आप जीत लीजिए, हम
जी
पच्चीस बीजेपी को मिली।
कभी नहीं मना
अगर गांव से जीत
जी
करेंगे।
के आई है और निश्चित एक चीज और आपसे मैं प्रिय, प्रिय मित्र
आप उत्तर प्रदेश की सारी सीटें लोक, लोकसभा की ले लीजिए, आपको मुबारक हो, लेकिन ये 80 सीटों का प्रदेश है, 15 सीटों पे थे और 15 सीटों पर सिमट जाएंगे।
जी चलिए, मैं राजनीतिक, चलिए ठीक है, यहां पर राजनीतिक दलों ने अपनी अपनी बात रख ली। मैं रामेश्वर पांडे जी के पास आ रहा हूं, एक फाइनल कमेंट इस पूरे सिनेरियो को देखते हुए बीजेपी ने कहीं ना कहीं इस उपचुनाव को लेकर के ब्राह्मण वोट को कहीं ना कहीं साधने की कोशिश की, नहीं लगता सर?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी की रणनीति आप देखें तो मेरा ख्याल है कि वो निरंतर चुनावी मोड में ही रहे हैं।
हाँ। हम्म।
केंद्र की सरकार बनने के बाद भी राज्यों के विधानसभाओं के जो चुनाव होते रहे हैं, तो अमित शाह, मतलब मैंने पहली बार किसी पार्टी के अध्यक्ष को इतनी मेहनत करते देखा।
सही आंकलन सर। जी।
इस बात से तो विपक्ष को सीख लेनी चाहिए।
हम्म।
और इसके अलावा वो तो लगातार, और वो हर चुनाव को पूरी ताकत से लड़ते हैं।
हम्म।
उपचुनाव हो तो पार, वो पार्लियामेंट का किसी विधानसभा का चुनाव हो तो, और लोकल बॉडीज का चुनाव हो तो भी, वो वो जब प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री गुजरात के बेटे के तौर पर घूम रहे थे और दरवाजे दरवाजे गए, तो वो लड़ते हैं।
और वो अभी सबने देखा था गुजरात में इसका नमूना कि पूरा का पूरा कैबिनेट, केंद्रीय कैबिनेट वहां पर पहुंचा हुआ था पूरा। हाँ।
विपक्ष को इससे सीखना भी चाहिए, पूरी
जी।
बिल्कुल सर, बिल्कुल।
ताकत लगानी चाहिए।
राजस्थान में भी लड़े अच्छा,
दो, हाँ,
जी।
महाराष्ट्र में, मध्य प्रदेश
नहीं, मैं मैं बात कर रहा हूँ,
चलिए।
में भी और पश्चिम बंगाल में भी।
मैं सिर्फ ये मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूँ कि एक अवसर है विपक्ष के लिए और एक जिम्मेदार विपक्ष के तौर पर जैसे सवाल उठाया तो सपा ने सवाल उठाया, बहुत बड़ा सवाल हो सकता है कि इतना बड़ा गड्ढा मुक्ति का अभियान चलाया गया तो इसको ऑथेंटिकेट कर दें, अपने कार्यकर्ताओं का जाल बिछा दें, सभी सड़कों की तस्वीरों के साथ
चलिए बस जल्दी से, बस सर, बस, बस तीस सेकंड सर। हाँ। जी। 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 जी।
बिल्कुल
विधानसभा में दिखाएं कि ये आपके गड्ढा मुक्ति सच्चाई।
जी। जी।
तो जब आप कोरी बयानबाजी नहीं करेंगे, सत्ता के किए कामों को ठीक से ऑडिट तो करें।
लेकिन जी। जी ले, लेकिन यहां पर विपक्ष का जो रोल है वो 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 अपनी थोड़ी भूमिका अलग तरीके से अदा करता है।
इसके लिए कार्यकर्ताओं को फर्जी बयानबाजी के बजाय सरकार की एडिटिंग पर जाना चाहिए। पांच साल ये करें तब जनता का आपका पर भरोसा हो।
वो वो बिल्कुल, और रामेश्वर जी विपक्ष यहां पर आवाज तो उठाता है लेकिन सदन की कार्रवाई नहीं चलने देता, एक पैरेलल विधानसभा लगा लेता है। चलिए, ये कहीं ना कहीं बहुत अच्छी बात कही कि विपक्ष को कहीं ना कहीं सबक लेने की जरूरत है, सीख लेने की जरूरत है। बहुत बहुत शुक्रिया रामेश्वर पांडे जी आपका भी, मनोज जी आपका भी और राजीव जी आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। तो गोरखपुर उपचुनाव को लेकर के, फूलपुर उपचुनाव को लेकर राजनीतिक हवा का रुख किधर है, इसका अनुमान उपचुनाव के नतीजों से साफ तौर पर लगाया जा सकेगा। ये तो 14 मार्च को ही पता लगेगा। बड़ी बहस में इतना ही। बने रहिए LIVETODAY के साथ। नमस्कार।